हाय एवरीवन, आज के video lecture में हम बात करेंगे सारे जितने भी पॉसिबल subgroups हैं S4 के, उन सबको देखेंगे। ठीक है, तो हमने जो है S4 के सारे एलिमेंट्स देखे हैं। What is S4? S4 जो है आ, सारे वन वन ऑन टू फंक्शन का, यानी कि सारे परमुटेशन का कलेक्शन है ऑन डिग्री फोर। ठीक है, तो इसका जो ऑर्डर है वो कितना होता है, फोर फैक्टोरियल। ये भी चीज़ हम देख चुके हैं, जो कि कितने हैं, ट्वेंटी फोर एलिमेंट्स। तो इसमें आप देख रहे हो one two three four five six, six element हैं जिनकी लेंथ कितनी है, दो, यानी कि दो साइकिल वाले छः एलिमेंट हैं, तीन साइकिल वाले आठ एलिमेंट हैं और चार साइकिल वाले यानी कि एक दो तीन चार पाँच छः, ये भी छः एलिमेंट हैं। ओके, तो ये दो साइकिल वाले सिक्स, तीन साइकिल वाले एट और चार साइकिल वाले छः, और ये हैं इन दो साइकिल वालों का कंपोजिशन। ठीक है, इन दो साइकिल वाले परमुटेशन को हम ट्रांसपोजिशन कहते हैं। ठीक है, सो ये ट्रांसपोजिशन के प्रोडक्ट हैं, प्रोडक्ट ऑफ टू ट्रांसपोजिशन। तो one two three four, one three two four, one four two three. तो आप देख रहे हो इन दो ट्रांसपोज के बीच में कोई भी कॉमन एलिमेंट नहीं है। तो आप देखोगे कि अगर आप वन टू और वन थ्री को मल्टीप्लाई करते हो तो आपको वन थ्री टू मिलेगा, जो कि कैसा है, थ्री साइकिल वाला है। ठीक है, तो ये ऐसे ट्रांसपोजिशन है जिसमें कॉमन कुछ भी नहीं है, डिसजॉइंट ट्रांसपोजिशन जिसे हम कहते हैं। ठीक है, तो ये जो है और एक आइडेंटिटी है, तो ये तीन हुए, आइडेंटिटी हुआ, तो कुल मिला के सारे चौबीस एलिमेंट हैं। ठीक है, अब हमें ये देखना है कि S4 के सारे पॉसिबल subgroups क्या हो सकते हैं। ठीक है, उस चीज़ को समझने के लिए हमें थोड़ा बहुत जो है इनके इनवर्स के बारे में पता होना चाहिए। ठीक है, जैसे कि ये जो दो साइकिल वाले हैं, ये जो ट्रांसपोजिशन है, ये सेल्फ इनवर्स होते हैं। ठीक है, जैसे कि अगर मैं वन टू की बात करूं तो हमने देखा है कि परमुटेशन का इनवर्स कैसे देखते हैं। तो आपको सिर्फ क्या करना है कि उन एलिमेंट को उल्टा लिखना है। तो वन टू का इनवर्स क्या होगा, टू वन। ठीक है, और वन टू और टू वन सेम ट्रांसपोजिशन है, तो this is one two only. ठीक है, तो उसी तरह से वन थ्री और ये बाकी के सारे एलिमेंट। तो ये क्या है, ये सेल्फ इनवर्स है, यानी क्या कि अगर मैं एक ट्रांसपोजिशन लूँ, ठीक है, और एक आइडेंटिटी का एक ऐसा सेट बनाऊं मैं, तो ये अपने आप में ग्रुप बनाएगा। ठीक है, अंडर कंपोजिशन ऑफ फंक्शन। ठीक है, तो क्योंकि वन टू का वो खुद सेल्फ इनवर्स है और ई भी सेल्फ इनवर्स है, तो ऐसे जो सेट हैं वो क्या है, अपने subgroup बनाएंगे। ठीक है, और वन टू को ई के साथ मल्टीप्लाई करोगे तो again it is one two which belongs to this set only. So this is subgroup of order two. तो मैं सबसे पहले बात करूंगी subgroup ऑफ ऑर्डर 2, ठीक है। तो एक तो आपको मिल गया 1 2 आइडेंटिटी, उसी तरह से जो है बाकी का भी हम बना सकते हैं। सो, उसी तरह से 1 3 आइडेंटिटी, 1 4 आइडेंटिटी, 2 3 आइडेंटिटी, 2 4 आइडेंटिटी और 3 4 आइडेंटिटी, ये अपने आप में क्या बनाते हैं, subgroup बनाते हैं। अगर आप इनको देखो तो जो ये है subgroup, ये एक्चुअली 1 2 से जनरेटेड है, ठीक है। तो हम इसको जो है और शॉर्टकट तरीके से इस तरह से लिख सकते हैं। So this is subgroup which is generated by 1 2, ठीक है। अब ये क्वेश्चन है कि क्या कोई दूसरे ऐसे और एलिमेंट हैं जो सेल्फ इनवर्स हो और उसको हम जो है आइडेंटिटी के साथ मिला के एक subgroup बनाएं, ठीक है। तो ये जो 3 साइकिल वाले हैं ये सेल्फ इनवर्सेस नहीं हैं, ये जो 4 साइकिल वाले हैं ये भी नहीं है। अब इनको देखते हैं जो, अ, ट्रांसपोजिशन का कंपोजिशन है डिसजॉइंट का, ठीक है। सो अगर मैं 1 2 3 4 की बात करूँ, ठीक है, सो ये देखते हैं कि क्या ये सेल्फ इनवर्स है या नहीं है। तो 1 2 3 4 को एक बार मैं फिर से जो है 1 2 3 4 के साथ ऑपरेट करती हूँ, तो देखते हैं कि आइडेंटिटी आता है या नहीं आता है। तो मुझे जो है इन पे क्या लगाना है, कंपोजिशन, अ, लगाना है। So here 1 goes to 1, 1 goes to 2, 2 goes to 2 and 2 goes to 1, so 1 goes to 1, ठीक है। यहाँ पे 2 goes to 2, 2 goes to 1, 1 1 पे जाता है और 1 2 पे जाता है, सो 2 2 पे जाता है। 3 goes to 4, 4 goes to 4, 4 goes to 3 and 3 goes to 3, so 3 3 पे गया और ऑब्वियसली 4 4 पे जाएगा। यानी कि ये है क्या, 1 1 पे मैप, 2 2 पे मैप, 3 3 पर मैप और 4 4 पे मैप, यानी कि आइडेंटिटी। यानी कि जो ये प्रोडक्ट ऑफ डिसजॉइंट ट्रांसपोजिशन है ये भी सेल्फ इनवर्स है, ठीक है। तो हम इसका भी जो है subgroup बना सकते हैं। सो ये भी क्या है, subgroup है, यानी कि 1 2 3 4 और आइडेंटिटी, ये क्या है, सेल्फ इनवर्सेस हैं और ये subgroup बनाते हैं ऑफ ऑर्डर 2, ठीक है ना। और उसी तरह से हम इसको इस तरह से भी लिख सकते हैं कि ये 1 2 3 4 से जनरेटेड है। सिमिलरली एक इससे बनेगा और एक इससे बनेगा। तो अब यहाँ पे कोई भी ऐसे एलिमेंट नहीं है जो सेल्फ इनवर्स हैं और हम इस तरीके से जो है उसका subgroup बनाएं, ठीक है। तो, तो कुल मिला के 6 ये और 3 ये, तो 9 subgroup हो गए, 9 subgroup हो गए जिनका ऑर्डर कितना है, ऑफ ऑर्डर 2, ठीक है। अब बात करते हैं क्या ऑर्डर 3 के, अ, subgroup पॉसिबल है या नहीं है, ठीक है। ऑर्डर 3 के भी पॉसिबिलिटीज़ है क्योंकि 3 जो है 24 को डिवाइड करता है। अब हम बात करते हैं थोड़ा सा अबाउट 3 साइकिल वाले परमुटेशन के बारे में, ठीक है, जिनकी लेंथ 3 है। तो ये सेल्फ इनवर्स नहीं होते, ठीक है। सो अगर मैं 1 2 3 की बात करूं तो शॉर्टकट तरीके से तो इसका इन्वर्स कितना होगा, थ्री टू वन, मैंने उल्टा कर दिया। तो इसमें से थ्री टू वन कौन है, थ्री टू और वन, ठीक है। Three goes to two and two goes to one, here also three goes to two and two goes to one. यानी क्या कि वन टू थ्री का इन्वर्स क्या है, वन थ्री टू है, वन थ्री टू है, ठीक है। तो मैं इससे जो है एक सब ग्रुप बना सकती हूँ। देखिए एक हो गया वन टू थ्री, एक हो गया इसका इनवर्स यानी कि वन थ्री टू और एक हो गई आइडेंटिटी, ठीक है। सो आप यहाँ पे देखिए, अगर मैं वन टू थ्री को वन टू थ्री के साथ मल्टीप्लाई करती हूँ तो मेरा आंसर कितना आता है, देखिए one goes to two and two goes to three, three goes to one and one goes to two. So so देखिए अगर मैं वन थ्री टू को उसी के साथ मल्टीप्लाई करती हूँ तो मुझे वन थ्री टू मिलता है, और मैं फिर से जो है वन थ्री टू को वन टू थ्री के साथ मल्टीप्लाई करूँ तो मुझे आइडेंटिटी मिलेगा क्योंकि इसका इन्वर्स है, ठीक है। यानी कि ये पूरा जो सेट है ये वन टू थ्री से जनरेट हो रहा है, ठीक है। और क्योंकि इसका ऑर्डर थ्री है तो प्राइम नंबर है, ठीक है। तो प्राइम नंबर के जो ग्रुप्स होते हैं वो साइक्लिक होते हैं। तो ऑब्वियसली ये एक साइक्लिक सब ग्रुप है एस फोर का, जो कि किससे जनरेट हो रहा है, वन टू थ्री से, ठीक है। इसी तरह से हम जो है यहाँ पे आठ हैं तो चार सब ग्रुप बनेंगे ऑफ ऑर्डर थ्री। तो इसी तरह से आप वन टू फोर से, फिर वन थ्री फोर से और टू थ्री फोर से जो है बाकी के तीन सब ग्रुप निकाल सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे आठ एलिमेंट थे ऑफ तीन साइकिल परमुटेशन और उसके जो है चार सब ग्रुप बन गए, क्योंकि उसमें से एक जो है दूसरे के क्या है, इनवर्सेस हैं, ठीक है। तो ऐसे चार सब ग्रुप बन के जिनका ऑर्डर कितना है, तीन है, तो ये क्या हो गए, सब ग्रुप ऑफ ऑर्डर थ्री। और ऐसे हमने कितने पा लिए, ऐसे हमने देख लिए चार, ठीक है। अब बात करते हैं कि क्या सब ग्रुप ऑफ ऑर्डर फोर हो सकता है, ठीक है। पॉसिबिलिटी है क्योंकि फोर भी जो है ट्वेंटी फोर को डिवाइड करता है, ठीक है। तो हम देखते हैं कि क्या सब ग्रुप ऑफ ऑर्डर फोर है या नहीं है, ठीक है। तो अभी तक हमने जो है जिन एलिमेंट्स की बात की वो तो एक थे transposition, permutation of cycle three और प्रोडक्ट ऑफ डिसजॉइंट ट्रांसपोजिशन, ठीक है। अब बात करते हैं हम ये वाला चार साइकिल वाला कि इसका बिहेवियर कैसा है, क्या ये सेल्फ इनवर्स है या नहीं है, ठीक है। तो मैं पहला वाला एलिमेंट लेके देखती हूँ, वन टू थ्री फोर। तो एक चीज़ तो कंफर्म है कि ये सेल्फ इनवर्स नहीं है क्योंकि इसका इनवर्स क्या है, इसका इनवर्स मैं करूँगी उल्टा, यानी कि फोर थ्री टू वन। तो फोर थ्री टू वन कौन है इसमें, फोर, ये रहा फोर थ्री टू और वन, यानी कि ये क्या चीज़ है, वन फोर थ्री टू, ठीक है। तो ये सेल्फ इनवर्स तो नहीं है, ठीक है। तो आइए आप देखते हैं कि अगर मैं वन टू थ्री फोर को वन टू थ्री फोर के साथ ही मल्टीप्लाई करती हूँ तो मेरा आंसर क्या आता है। सो वन टू थ्री फोर को अगर मैं वन टू थ्री फोर से करूँ, so here one goes to two और two goes to three, three goes to four and four goes to one, so यानी कि वन थ्री। फिर टू की बारी, two goes to three and three goes to four, so two goes to four, ठीक है। और ऑब्वियसली अब फोर के पास कोई दूसरा चारा नहीं है, four goes to two only. So one two three four into one two three four is one three two four, और ये क्या है, ये सेल्फ इनवर्स है, ठीक है। एक और ट्राई करते हैं। अब की बार क्या करूँगी मैं, वन टू थ्री फोर को जो है तीन बार मल्टीप्लाई करके देखते हैं, यानी कि one two three four into one two three four into one two three four. अब हमें तो पता है इन दोनों का प्रोडक्ट कितना है, वन थ्री टू फोर, ठीक है, और ये है one two three four. So which is equal to, ये किसके बराबर आता है, देखिए one goes to two, two goes to four and four goes to four, so one goes to four. चार जो है तीन पे जाता है, सॉरी चार जो है एक पे जाता है, एक एक पर जाता है और एक तीन पे जाता है, four goes to three, then three goes to four, then three goes to four, four goes to two and two goes to two, so one four three two, ठीक है। तो मैंने तीन बार इसको करने पर कितना आया, वन फोर थ्री टू। और आपको पता है कि अगर मैं इसको चार बार करूँ, सो चार बार करने का मतलब है one two three four cube into one two three four, यानी क्या कि ये तो है वन फोर थ्री टू और one two three four, actually इसका इन्वर्स है, सो ये एक दूसरे के इन्वर्स हैं तो आइडेंटिटी देगा, ठीक है। सो देखिए मैंने वन टू थ्री फोर से कौन कौन से एलिमेंट जनरेट किए, एक तो है वन टू थ्री फोर, ये खुद एलिमेंट होगा। जब मैंने इसको दो बार मल्टीप्लाई किया तो मुझे मिला वन थ्री टू फोर। जब मैंने इसको तीन बार मल्टीप्लाई किया तो उसका इन्वर्स मिल गया, यानी कि वन फोर थ्री टू, और एक और बार करने पर मुझे मिली आइडेंटिटी, ठीक है, यानी कि आई, ठीक है। तो ये क्या बनाता है, एक साइक्लिक ग्रुप, जो किससे जनरेट हो रहा है, वन टू थ्री फोर से, पूरा का पूरा, ठीक है। इसमें आप देख रहे हो कि इसका इन्वर्स ये है और इसका इन्वर्स ये है, ये सेल्फ इन्वर्स है। इसको दो बार मल्टीप्लाई करोगे तो यही मिलेगा, इसको भी दो बार मल्टीप्लाई करोगे तो यही मिलेगा। ये सारी प्रॉपर्टीज को सेटिस्फाई करता है, ये साइक्लिक है, ठीक है। इसी तरह से आप जो है, आ, क्योंकि यहाँ पे कितने एलिमेंट है, छः एलिमेंट है, तो दो तो यहीं पे ऑक्यूपाई हो रहे हैं, तो छः के तीन ऐसे subgroups बन जाएंगे जिनका ऑर्डर कितना होगा, चार होगा, ठीक है।
सो, इस तरह से आप ये बाकी के दो सब ग्रुप निकाल सकते हो जिनका ऑर्डर फोर है और जो कि चार साइकिल वाले परम्यूटेशन से जनरेट हो रहे हैं। अब क्वेश्चन ये है कि क्या और कोई चार ऑर्डर का सब ग्रुप बनाता है या नहीं बनाता है, ठीक है। सो हम ध्यान से इन एलिमेंट्स को देखेंगे और बनाने का ट्राई करेंगे। सो, वापस से हम आते हैं ट्रांसपोजिशन की तरफ, यानी कि परम्यूटेशन ऑफ लेंथ टू या फिर साइकिल टू, ठीक है। सो अगर मैं इनको देखूं तो एक है वन टू जो कि सेल्फ इनवर्स है और एक है वन टू का एकदम डिसजॉइंट जो कि थ्री फोर है जो भी सेल्फ इनवर्स है। इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या बनेगा, वन टू थ्री फोर, ठीक है, और एक आइडेंटिटी। तो इनका मैं अगर एक ग्रुप, एक सेट बनाऊं तो ये अपने आप में एक सब ग्रुप बनाता है, ठीक है। सो देखिए इसको, इसमें क्या है कि वन टू सेल्फ इनवर्स है, थ्री फोर भी सेल्फ इनवर्स है और वन टू थ्री फोर भी सेल्फ इनवर्स है और आइडेंटिटी भी सेल्फ इनवर्स है, सारे सेल्फ इनवर्सेस हैं, ठीक है। तो इनवर्स का कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर मैं वन टू को थ्री फोर के साथ मल्टीप्लाई करूंगी तो मुझे वन टू थ्री फोर मिलेगा क्योंकि ये दोनों डिसजॉइंट है। और अगर मैं थ्री फोर को वन टू थ्री फोर के साथ मल्टीप्लाई करूंगी तो थ्री फोर और थ्री फोर तो आइडेंटिटी हो जाएगा और बचेगा वन टू जो कि इसमें बिलोंग करता है। सिमिलरली अगर वन टू को इसके साथ मल्टीप्लाई करूंगी तो वन टू और वन टू तो आइडेंटिटी हो जाएंगे, बचेगा थ्री फोर जो कि इसमें है, ठीक है। तो ये कंप्लीट एक सब ग्रुप बनाता है। उसी तरह से आप बाकी के बचे हुए, अम, एलिमेंट से सब ग्रुप बना सकते हैं जिनका ऑर्डर फोर है। सो इससे जो है तीन हमें एक नए subgroups मिल गए हैं जिनका ऑर्डर चार है, ठीक है। अगर हम इसको जो है थोड़ा शॉर्ट फॉर्म में लिखना चाहें तो हम इसको इस, इस तरह से लिख सकते हैं कि this subgroup is generated by one two and three four. देखिए ये साइक्लिक सब ग्रुप नहीं है, ठीक है, लेकिन क्योंकि आप वन टू और थ्री फोर से सारे एलिमेंट निकाल सकते हो इसीलिए मैं कह रही हूँ कि इसको जो है आप वन टू और थ्री फोर से जनरेट कर सकते हो, ठीक है। उसी तरह से आप जो है, अ, इस वाले को वन थ्री टू फोर से जनरेट कर सकते हो, इसको जो है वन फोर टू थ्री से कॉमा टू थ्री से जनरेट कर सकते हो। तो इसमें जो है आपको वन फोर टू थ्री लिखने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि ये जो एलिमेंट है ये इन दो एलिमेंट से जनरेट होता है, ठीक है। सो ये तीन आ गए हमारे पास जिनका ऑर्डर चार है। क्या और ऐसी पॉसिबिलिटीज़ हैं जिनका ऑर्डर कितना हो, चार हो और वो सब ग्रुप बनाता हो? तो अगर मैं इनकी तरफ ध्यान देती हूँ अब, ठीक है, which is product of disjoint transposition, ठीक है, तो ये एक दो तीन और आइडेंटिटी मिलाकर जो है एक सब ग्रुप बनाने की पॉसिबिलिटी रखते हैं जिनका ऑर्डर कितना है, चार है, ठीक है। तो आइए देखते हैं कि ऐसा पॉसिबल है या नहीं है।
तो मैंने इन सारे डिसजॉइंट साइकिल का जो है सेट बना दिया है, ठीक है। अब इसमें देखिए ये हर जो एलिमेंट है ये सेल्फ इनवर्स है, ठीक है। और अगर आप दो एलिमेंट का मल्टीप्लिकेशन करके देखते हैं तो देखते हैं क्या आता है। सो अगर मैं वन टू थ्री फोर को जो है वन थ्री टू फोर के साथ मल्टीप्लाई करती हूँ तो देखते हैं क्या आता है, ठीक है। So here one goes to one, one goes to three, three goes to four and four goes to four. So one goes to four, four goes to two, two goes to two, two goes to two and two goes to one. So four goes to one. ये साइकिल कंप्लीट। फिर दो की बारी, two goes to four, four goes to four, four goes to three and three goes to three. So two goes to three, तो ऑब्वियसली थ्री विल गो टू टू, ठीक है। तो जो कि क्या आ गया, हमारा तीसरा एलिमेंट आ गया। उसी तरह से अगर आप इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो आपको पहला मिलेगा, और अ, अगर इन दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो आपको ये बीच वाला मिलेगा, ठीक है। तो इसको भी आप जो है किन्हीं दो ट्रांसपोजिशन, अ, किन्हीं दो परमुटेशन से, अ, निकाल सकते हो। So this can be generated by one two three four and one three two four, ठीक है। तो जो कि एकदम इनके फॉर्म का है, ठीक है। और अगर आपको याद हो तो ये किस टाइप के, अम, subgroups हैं। अगर आप इनके स्ट्रक्चर पे देखो तो अगर मैं इनको मैं ए मानूं, पहले वाले एलिमेंट को मान लीजिए मैंने इसको ए मान लिया, इसको बी मान लिया, ठीक है, और इसको सी मान लेते हैं फिलहाल। तो यहाँ पे आप देख रहे हो कि ए स्क्वायर किसके बराबर, आइडेंटिटी, बी स्क्वायर भी किसके बराबर, आइडेंटिटी। और मैं इस सी को क्या लिख सकती हूँ, ए भी लिख सकती हूँ, ठीक है। और अगर मैं बी ए भी करूँ तो भी मेरे पास आंसर सी आने वाला है, यानी कि A B is equal to B A. अगर आपको याद हो तो इस तरह का स्ट्रक्चर किसका होता है, जहाँ पे एक ग्रुप है जो ए और बी से जनरेटेड है, सच दैट कि A square is equal to E, B square is equal to E and A B is equal to B A, जो कि हमारा थर्ड एलिमेंट है ए बी। तो ये आपको याद होगा, तो ये रेक्टेंगुलर पजल का था, रेक्टेंगुलर पजल यानी के फोर, ठीक है, क्लाइन फोर ग्रुप। तो ये जितने भी ग्रुप हैं, एक दो तीन चार, ये जो हमारे चार ग्रुप बने हैं ये कैसा है, क्लाइन फोर ग्रुप है, ओके। सो लेकिन यहाँ पे जो ये है ये भी चार ऑर्डर के एलिमेंट है, एक दो तीन चार, लेकिन ये क्लाइन फोर ग्रुप नहीं है, ठीक है, ये क्लाइन फोर ग्रुप के स्ट्रक्चर को सेटिस्फाई नहीं करता, ठीक है। तो आप ये कह सकते हो कि ये जो ग्रुप है ये आइसोमॉर्फिक हैं टू के फोर, यानी कि के फोर जैसे हैं, ठीक है। सो हमने सब ग्रुप ऑफ ऑर्डर फोर भी शायद कंप्लीट कर लिए हैं, तीन इधर और चार इधर, सात मिल गए हमें, ओके। अब बात करते हैं सब ग्रुप ऑफ ऑर्डर फाइव, लेकिन फाइव का नहीं हो सकता क्योंकि five does not divide twenty four. ठीक, सो लैग्रांज थ्योरम के अकॉर्डिंग सब ग्रुप का ऑर्डर जो है वो ग्रुप के ऑर्डर को डिवाइड करता है। ठीक है, सो अगर कोई नंबर जो है उस नंबर को उसके ऑर्डर को डिवाइड नहीं करता है तो मतलब ऐसा सब ग्रुप पॉसिबल नहीं है। ठीक है, सो subgroup of order is not possible और फाइव इज नॉट पॉसिबल। अब बात करते हैं सब ग्रुप ऑफ ऑर्डर सिक्स, ये पॉसिबल हो सकता है क्योंकि छः जो है ट्वेंटी फोर को डिवाइड करता है। ओके, सो अगर आपको K four, D three, D four इन चीज़ों के बारे में पता है तो आप इनके स्ट्रक्चर को समझ सकते हैं। ठीक है, और खुद अगर थोड़ा सा एफर्ट डालें तो ये चीज़ें खुद निकाल सकते हैं। ठीक है, फिर भी हम ट्राई करेंगे। तो मैं एक सेट लेती हूँ, ठीक है, बहुत इंटरेस्टिंग सा सेट लूँगी। एक लूँगी मैं वन टू, एक लूँगी वन थ्री, एक लूँगी टू थ्री। ठीक है, मैंने तीन एलिमेंट ले लिए जो कि क्या है, ट्रांसपोजिशन है। फिर मैं एक लूँगी तीन साइकिल वाला, एक लूँगी मैं वन टू थ्री और एक वन थ्री टू, ठीक है, और एक आइडेंटिटी। तो इसके अंदर कितने एलिमेंट हो गए, तीन और तीन छः हो गए हैं। तो ये जो है एक सब ग्रुप बनाता है जिसका ऑर्डर कितना है, छः होता है। अगर आपको याद हो तो डी थ्री का जो ऑर्डर है वो भी छः ही होता है। अब हमें ये देखना है कि क्या ये डी थ्री की तरह है या नहीं है। ठीक है, तो डी थ्री यानी क्या, ट्रायंगल पजल। तो ट्रायंगल पजल में क्या होता है, एक फ्लिप होता है। तो यहाँ पे जो ये one two one three one two three है, ये फ्लिप की तरह काम करते हैं, यानी कि ये एफ वन है, ये एफ टू है, ये एफ थ्री है, और ये जो बाकी के दो हैं ये रोटेशन की तरफ काम करता है। ये हमारा आर है, ये हमारा आर स्क्वायर है और ये हमारा आर क्यूब यानी कि आइडेंटिटी है। ठीक है, और ये जो है एक सब ग्रुप बनाता है। ठीक है, तो इसमें अगर आप देखेंगे तो, तो ये जो सारे फ्लिप होते हैं ये सेल्फ इनवर्स होते हैं, यानी कि एफ स्क्वायर क्या होता है, आइडेंटिटी, एफ वन का स्क्वायर, एफ टू का स्क्वायर, जो फ्लिप होते हैं वो सेल्फ इनवर्सेस होते हैं। और रोटेशन का एक बार फिर से रोटेट करोगे और फिर तीसरी बार करोगे, क्योंकि ट्रायंगल पजल है तो आपको वापस से आइडेंटिटी देगा। ठीक है, तो ये एक क्या है, सब ग्रुप है जो कि डी थ्री की डी थ्री की तरह दिखाई देता है। तो डी थ्री का जो स्ट्रक्चर है वो कैसा होता है, दिस इज जहाँ पे सो डी थ्री के अंदर क्या होता है, डी थ्री के अंदर होता है एक रोटेशन और एक फ्लिप होता है। ठीक है, आप पूरे डी थ्री को एक रोटेशन और एक फ्लिप से जनरेट कर सकते हो, जहाँ पे आर क्यूब आएगा आइडेंटिटी, एफ स्क्वायर आएगा आइडेंटिटी और R F is equal to F R inverse. ठीक है, तो ये जो है ये डी थ्री के आइसोमॉर्फिक है, यानी कि ये जो सब ग्रुप है ये भी हम किसी दो एलिमेंट से जनरेट कर सकते हैं। उसमें से एक रोटेशन होगा, मान लीजिए वन टू थ्री और एक एक जो है कोई भी फ्लिप ले लीजिए, वन टू ले लीजिए, वन थ्री ले लीजिए, ठीक है। सो वन टू ले लिया मैंने, मान लिया, ठीक है। तो ये जो सब ग्रुप है ये इन दो एलिमेंट से जनरेट होता है जो कि आइसोमॉर्फिक है टू डी थ्री। सिमिलरली आप जो है ऐसे और भी सब ग्रुप निकाल सकते हो जिसका ऑर्डर छः है। अब बात करते हैं सब ग्रुप ऑफ ऑर्डर एट, ठीक है। तो जब सब ग्रुप ऑफ ऑर्डर एट आता है तो दिमाग में एक चीज़ ज़रूर आनी चाहिए, वो कौन? डी फोर ग्रुप, ठीक है। डी फोर ग्रुप क्या है? स्क्वायर का पजल, ठीक है, जिसके अंदर कितने एलिमेंट होते हैं? फोर का डबल यानी कि आठ एलिमेंट होते हैं, जिसमें चार रोटेशन होते हैं और चार फ्लिप होते हैं, ठीक है। अब मैं एक आ, सेट बनाती हूँ, ठीक है। So set is one three two four one two three four और वन थ्री टू फोर, और इसके साथ वन टू थ्री फोर इसका इन्वर्स यानी कि वन फोर थ्री टू और इन दोनों को मल्टीप्लाई करने पर वन फोर, नहीं, इन दोनों मल्टीप्लाई करने पर वन थ्री टू फोर आता है, सो वन फोर टू थ्री, ठीक है। तो अगर आप इस सेट को देखोगे तो अभी अभी हमने एक सब ग्रुप पढ़ा जो कि किससे जनरेट हो रहा था, वन टू थ्री फोर से, वन टू थ्री फोर से। तो इसके अंदर कौन से एलिमेंट आए, एक वन टू थ्री फोर, एक वन फोर थ्री टू और एक ये डिसजॉइंट ट्रांसपोजिशन का प्रोडक्ट यानी कि वन थ्री टू फोर। तो ये इसके अंदर है one two three four, one four three two और वन थ्री टू फोर, ठीक है। सो अगर मैं डी फोर की बात करूं तो ये काम करते हैं एज अ रोटेशन। आपने वन टू थ्री फोर को आर लिया, ठीक है, जब आप इसको एक बार फिर से मल्टीप्लाई करते हो तो आपको मिलता है वन थ्री टू फोर यानी कि ये आर स्क्वायर है। फिर से तीन बार मल्टीप्लाई करते हो तो आपको मिलता है वन फोर थ्री टू और are to the power four लेते हो तो आपको मिलता है आइडेंटिटी। तो एक दो तीन चार, चार एलिमेंट आइडेंटिटी के हो गए। तो ऑब्वियसली कि जो बाकी के बचे हुए एलिमेंट हैं एक दो तीन चार, ये क्या है, फ्लिप है। ये हमारा फ्लिप नंबर वन टू थ्री और ये फोर। तो आप इनको देखो ये क्या है, वन थ्री सेल्फ इनवर्स है, ये भी सेल्फ इनवर्स, ये भी सेल्फ इनवर्स, ये भी सेल्फ इनवर्स, हालांकि ये भी सेल्फ इनवर्स है, ठीक है। तो क्योंकि ये सेल्फ इनवर्स क्यों है, क्योंकि ये आर स्क्वायर है, तो R square into R square is R four which is equal to identity, इसीलिए ये सेल्फ इनवर्स है, ठीक है। लेकिन ये फ्लिप के अंदर नहीं आता क्योंकि ये इनके प्रोडक्ट में आता है, ये रोटेशन के अंदर आएगा, ठीक है। सो ये किस चीज़ से सिमिलर है, this is similar to D four, यानी कि this is isomorphic to D four, तो इसका स्ट्रक्चर जो है डी फोर की तरफ है, ठीक है। तो इस, इस पूरे को जो है दो एलिमेंट से जनरेट कर सकते हैं, एक रोटेशन से यानी कि वन टू थ्री फोर से, और एक कोई भी फ्लिप ले लीजिए वन थ्री, ठीक है। इन दो एलिमेंट से हम पूरा का पूरा इन चार एलिमेंट को जनरेट कर सकते हैं। तो ये जो है बाकी के दो सब ग्रुप बना दिए जिसका ऑर्डर आठ है। तो यहाँ से जो है हमें तीन ऐसे सब ग्रुप बन गए जिनका ऑर्डर कितना है, एट है, ठीक है। सो नौ पॉसिबल नहीं है, subgroup of order nine is not possible, ten is not possible, eleven is not possible and twelve is possible, ठीक है, क्योंकि बारह जो है चौबीस को डिवाइड करता है। अब ये बहुत इंटरेस्टिंग है। इससे पहले कि मैं आपको जो है बारह ऑर्डर का सब ग्रुप बताऊं, आपको जो है दो चीज़ें आनी चाहिए, एक है ऑड परमुटेशन और एक है इवन परमुटेशन, ठीक है। इसको मैं डिटेल में बाकी के लेक्चर में बताऊंगी, लेकिन ऑड और इवन परमुटेशन क्या होता है। ऑड परमुटेशन वो होता है जिस परमुटेशन को हम ऑड नंबर ऑफ ट्रांसपोजिशन के रूप में लिख सकें। इवन परमुटेशन वो होता है जिसको हम इवन नंबर ऑफ ट्रांसपोजिशन के रूप में लिख सकें। For example one two, one two जो है खुद एक ट्रांसपोजिशन है, ठीक है, और ये कितना है, ये एक है, ठीक है। तो एक है यानी कि आ, मैंने वन टू को जो है ऑड नंबर ऑफ ट्रांसपोजिशन के रूप में लिख दिया, तो इसीलिए वन टू जो है एक ऑड परमुटेशन है। और क्लियरली समझ में आएगा, मान लीजिए वन टू थ्री, मैं वन टू थ्री को लिख सकती हूँ, मैं इसको जो है ट्रांसपोजिशन में तोड़ सकती हूँ। I can write it as one three one two, ठीक है। इसको आप मल्टीप्लाई करके देखिए, देखिए one goes to two and two goes to, sorry one goes to two and two goes to two, ठीक है। So one goes to two, two goes to one and one goes to three, so three two goes to three, जो कि ये है। तो मैंने वन टू थ्री को जो है ट्रांसपोजिशन के रूप में तोड़ा। कैसे तोड़ दिया कि वन को आप वैसे ही रखिए और वन को वन और लास्ट एलिमेंट लीजिए, फिर वन और सेकेंड एलिमेंट लीजिए, ठीक है। तो one two three is even permutation because we can write one two three in terms of even permutation, ठीक है, वन थ्री इंटू वन टू। उसी तरह से अगर मैं वन टू थ्री फोर लेती हूँ, वन टू थ्री फोर लेती हूँ, तो अब इसको जो है ट्रांसपोजिशन में कैसे तोड़ेंगे, this is one four वन थ्री वन टू बस, ठीक है। तो ये क्या है, ये ऑड नंबर ऑफ ट्रांसपोजिशन है। तो इतना क्लियर है कि अगर साइकिल इवन है तो वो परमुटेशन ऑड होगा, अगर साइकिल ऑड है तो परमुटेशन इवन होगा। यहाँ पे तीन साइकिल का परमुटेशन था तो ये इवन है, ठीक है, क्योंकि थ्री माइनस वन दो ट्रांसपोजिशन इसके बन रहे हैं, ठीक है। सो इवन परमुटेशन यानी क्या कि ऐसा परमुटेशन जिसको हम जो है इवन नंबर ऑफ ट्रांसपोजिशन के रूप में लिख सकें, ठीक है। तो हम सारे, अ, इवन के कलेक्शन करते हैं। तो देखिए ये जो है ये सारे ऑड हैं, दो साइकिल के सारे ऑड हैं, उसके बाद ये जो तीन साइकिल के हैं ये सारे इवन हैं, तो इनका कलेक्शन करते हैं। दिस इज वन टू थ्री, तो सारे तीन साइकिल के एलिमेंट आ गए जो कि इवन परमुटेशन है, ठीक है। और कौन सा होगा, देखिए जो चार साइकिल वाले हैं ये तो ऑड परमुटेशन के अंदर आएगा। अब ये जो है वन टू थ्री फोर, देखिए दो, अ, ट्रांसपोजिशन का प्रोडक्ट है, तो ये भी क्या है, इवन परमुटेशन है। So it is one two three four, one three two four and one four two three, ठीक है। तो बाकी जो एक दो तीन, तीन भी इसके अंदर, ये जो तीन है ये भी क्या आ गए, इवन परमुटेशन आ गए, और एक होगा आपका आइडेंटिटी। तो ये टोटल कितने हो गए, वन, ये तो हो गए आपके आठ, आठ और तीन ग्यारह और एक बारह, ठीक है। और इसको हम नाम देते हैं ए फोर। ए फोर यानी क्या, इवन परमुटेशन का एक subgroup, ठीक है, जिसे हम कहते हैं alternating subgroup. इसको हम अगले वाले video lecture में पढ़ेंगे, लेकिन फिलहाल आपको याद रखना है कि A four is what, A four is collection of all even permutation, जो कि हमेशा क्या बनाता है, एक subgroup बनाता है, ठीक है। तो ये हमने, और ये एक ही है, ठीक है, बारह ऑर्डर का एक ही subgroup है। तो ये टोटल हमने जो है, आ, सारे पॉसिबल subgroups देख लिए ऑफ एस फोर, ठीक है। तो टोटल हमने देखे कितने, ऑर्डर दो के थे नाइन, ठीक है, फिर ऑर्डर तीन के थे आई थिंक सो, ऑर्डर तीन के थे चार, ऑर्डर चार के थे सात, ऑर्डर छः के थे आई थिंक सो, ऑर्डर छः के भी थे चार, ऑर्डर आठ के हैं तीन और ऑर्डर बारह का है एक, और एक आपका जो है आइडेंटिटी और एक आपका पूरा का पूरा, अ, सेट, पूरा का पूरा जो ग्रुप है वो खुद भी एक subgroup है। तो ये टोटल कितने हो गए, ये हो गए आपके सात और तीन दस, नौ और एक दस और चार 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 दस, यानी कि तीन बार दस, यानी कि टोटल थर्टी subgroups हैं, ठीक है, ऑफ एस फोर, ठीक है। सो इन subgroups को आई थिंक स्टडी करना इजी है लेकिन लेंदी है, ठीक है। सो अगर आप जो है Kählin four group, D four, D three, S three, S four, इन चीज़ों को समझते हो कि ये क्या चीज़ें हैं, तो आपको ये चीज़ समझनी काफ़ी आसान होगी, ठीक है। सो ये थे सारे possible, uh, subgroups of S four, ठीक है। आगे हम प्रोसीड करेंगे नेक्स्ट वीडियो में।